फ्रेंड्स, आज उच्चतम न्यायालय में एक ऐतिहासिक आंतरिक आदेश हुआ है, व्यापक और ऐतिहासिक। हम बहुत विनम्रता के साथ आपके समक्ष इस विषय में कुछ टिप्पणियां करना चाहते हैं और इसकी सही पहलू, सही परिप्रेक्ष्य को आपके सामने रखना चाहते हैं। सिर्फ वो नहीं जो आप सुर्खियों में पढ़ते हैं या सिर्फ वो नहीं जो आप सुनते हैं। पहली बात कि सीधे रूप से ये पहली बार संवैधानिक प्रश्न उठाया गया है इस तीव्रता से कि राज्यपाल का जो अधिकार क्षेत्र है किसी को बुलाने का, सरकार बनाने के लिए निमंत्रण देने का, उस विषय में उनका डिस्क्रिशन कितना है और किस हद तक न्यायालय उसमें हस्तक्षेप कर सकते हैं। ये हमारा मूल संवैधानिक मुद्दा है। ये समझना आपके लिए आवश्यक है। इसका फ्लोर टेस्ट से कोई संबंध नहीं है। ये पहला थ्रेशोल्ड शुरुआत का मुद्दा है, अधिकार क्षेत्र का मुद्दा है। देखिए, आप मुझे बुलाएं या इनको बुलाएं, हम दोनों में से जिसको भी बुलाएंगे हमें फ्लोर टेस्ट करना पड़ेगा। प्रश्न पहला उठता है कि संविधान के अनुसार राज्यपाल को किसको बुलाना बाध्य है, अनिवार्य है। तो ये पहला मुद्दा जो है, मूल मुद्दा, आज भी उच्चतम न्यायालय ने बहस जिरह के लिए और अंतिम निर्णय के लिए खुला रखा है और 10 हफ्ते बाद सुनने वाली है। आज ये पूरा संभव था कि चूंकि कल तक मुख्यमंत्री वहां निर्वाचित हो जाएगा, चुनावित हो जाएगा, तो ये संभव था कि ये ज़्यादा महत्वपूर्ण संवैधानिक मुद्दा नहीं करते निर्णय, या उसको भी आज अंतिम रूप से खत्म कर देते। लेकिन उच्चतम न्यायालय ने हमारे आग्रह पे उसको भी खुला रखा है और हम आशा और विश्वास रखते हैं कि 10-15 हफ्तों बाद जब उसमें जिरह होगी तो उसको भी हम जीतेंगे। नंबर 2, मैं अभी आ रहा था तो मैंने चैनल्स में सुना बौखलाहट Congress की, मुझे बड़ा अचंभा हुआ। मैंने सुना फ्रस्ट्रेशन, मुझे तो आश्चर्य हुआ कि भाई BJP के बहुत टैलेंट्स हैं, बट ये भी टैलेंट है कि सच को झूठ और एकदम दिन को रात कर दें, उल्टा कर दें। मैं आपको बौखलाहट के कुछ उदाहरण देता हूँ जो सही बौखलाहट कह सकते हैं आप। उच्चतम न्यायालय ने स्पष्ट करके आदेश लिख दिया, उच्चतम न्यायालय ने आज, हम लोग सब वहाँ थे, कि कल होगा, 24 घंटे से कम में होगा।
उसके बाद पाँच मिनट तक जिरह हुई है Yedurappa जी के वकील द्वारा, माननीय श्री मुकुल रोहतगी, कि पंद्रह दिन नहीं तो कम से कम दस दिन में करिए, दस दिन नहीं तो कम से कम सात दिन में करिए। और अंततोगत्वा काफ़ी देर तक दलील हुई कि सोमवार से पहले नहीं करिए। ये दूसरा पहलू है, ये अपनी कहानी बताता है, ये अपनी बौखलाहट की कहानी बताता है, ये अपनी व्यवस्था की कहानी बताता है और ये अपनी खरीद फरोख्त की एक लंबी कहानी बताता है। ये औपचारिक बता रहा हूँ मैं आपको, मेरे कहने के आरोप नहीं, जो अभी हुआ है दो घंटे पहले न्यायालय के सामने कि साहब आप इतना कर रहे हैं तो कम से कम सोमवार के पहले नहीं करिए। उच्चतम न्यायालय का नहीं, कल ही होगा। नंबर तीन, दुर्भाग्य की बात है कि केंद्र सरकार के इंस्ट्रक्शंस के अंतर्गत, मैं व्यक्ति विशेष के दोषारोपण नहीं करूंगा, इतने महान पोस्ट के व्यक्ति को ऐसा इंस्ट्रक्शन देना अटॉर्नी जनरल को कि उन्होंने मांग की कि ये चुनाव जो कल है विश्वास मत, ये सीक्रेट बैलेट से होना चाहिए। आज तक कभी भी विश्वास मत सीक्रेट बैलेट से नहीं होता है। सीक्रेट बैलेट भी अपनी एक तीसरी कहानी बताता है, उसका भी क्या अभिप्राय होता है हम सब जानते हैं। ये मांग किसने की? केंद्र सरकार ने की कि आप अगर मत कर रहे हैं कल विश्वास मत, तो आप उसको सीक्रेट बैलेट से करिए। हमारे विरोध पे उच्चतम न्यायालय ने आदेश में लिखा है कि there shall be no secret ballot. मुझे आशा है कि आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं। क्यों, कौन मांगेगा, क्यों मांगेगा सोमवार आदमी, क्यों मांगेगा सीक्रेट बैलेट? उसका उद्देश्य एक ही हो सकता है, उस एक का नाम शुरू होता है एम से अंग्रेजी में। चौथा, Yedurappa जी के माननीय वकील ने स्पष्ट विरोध किया कि वो मुख्यमंत्री हैं, अरे राजा को बिना राज्य के कैसे आप रहने दे सकते हैं, वो नीतिगत निर्णय कैसे नहीं लेंगे, उनको लेने दिया जाए। इस पे दलील हुई दो चार मिनट के लिए। उच्चतम न्यायालय ने आदेश दिया कि वो नीति का कोई भी निर्णय नहीं लेंगे, और ये आदेश होने के बाद और जिरे होने के बाद अंततोगत्वा Yedurappa जी के वकील माननीय रोहतगी जी ने कहा कि ठीक है, फिर आप हमारा स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लीजिए, आप आदेश नहीं दीजिए, क्योंकि आदेश लिखवा दिया गया था कि हम कोई नीतिगत निर्णय नहीं लेंगे कल तक। मैं पूछना चाहता हूं आपसे, क्या सही था Yedurappa जी का पंद्रह तारीख को शाम को पाँच बजे राज्यपाल को चिट्ठी लिखना? इतनी तीव्रता कुर्सी के लिए मैंने कहीं नहीं देखी, इतना पागलपन कुर्सी के लिए कहीं नहीं देखा कि पाँच बजे चिट्ठी लिख रहे हैं और चुनाव आयोग की सूची, चुनाव की पूरी लिस्ट सोलह तारीख को पब्लिश हुई है।
चुनाव आयोग की गजेटेड लिस्ट के बिना चुनाव पूरा नहीं होता है। चुनाव पूरा होने से पहले संवैधानिक रूप से मैं राज्यपाल से कैसे कह सकता हूं कि मैं अपने हक को जता रहा हूं? और उससे ज़्यादा जब राज्यपाल ने साढ़े नौ, नौ बजे, दस बजे रात को कहा कि आप आइए, तुरंत उन्होंने साढ़े नौ बजे सुबह, ये तो कई बार कहा था कि भाई, अ, नक्षत्रों के अनुसार साढ़े बारह होना चाहिए, लेकिन जब उन्होंने सुना कि कुछ तैयारी हो रही है Congress द्वारा तो उन्होंने साढ़े नौ कर दिया उसको। लेकिन सबसे मजी बात यह है कि उन्होंने ब-, बनते ही कम से कम ये तो देखिए उस ऑर्डर में लिखा है कि in case he decides to be sworn in, बड़ा ये ध्यान की बात, in case he decides to be sworn in it shall be subject to further orders. अब ये देखिए, कोई समझदार आदमी समझना चाहे तो इसका मतलब है कि या तो आप स्वेरिंग ही नहीं करो, एक दिन और रुक जाओ, इतनी तीव्रता क्या है भाई, चौबीस घंटे रुक जाइए, हिन-, सुनवाई तो आज साढ़े दस होने वाली थी। और अगर आपको स्वेरिंग होने की इतनी ज़्यादा तीव्रता है तो कम से कम कुछ करिए तो नहीं। माननीय Yedurappa जी ने कैबिनेट मीटिंग की अपने साथ। हमारे कानून में किताब है, उसमें मीटिंग को डिफाइन करते हैं कि मीटिंग में कम से कम दो व्यक्ति होने चाहिए, ज़्यादा हो तो अच्छा है। लेकिन एक व्यक्ति की मीटिंग मैंने नहीं सुनी। उस कैबिनेट मीटिंग में जो एक व्यक्ति की मीटिंग थी, ये निर्णय किया गया कि जो लोग जासूसी से सब ग्रहण करते हैं उनको ट्रांसफ़र किया जाए, अपने लोग लगाए जाए, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ा इतने लाख के लोन वेवर हो जाए। तो उस पर भी आज रोक लगाई, उस रोक लगाने पे विरोध किया गया और वो रोक जारी रही। अंततोगत्वा उसमें श्री रोहतगी ने माना कि हम नहीं लेंगे कोई ऐसा निर्णय, नहीं तो पता नहीं आज से कल शाम तक ये 104 से 111 की यात्रा में कितने और निर्णय ले लिए जाते। पांचवा, मैं, मैंने ट्वीट पहले भी किया, मैं वापस औपचारिक रूप से इस पोडियम से घोषणा करना चाहता हूं कि परिणाम कुछ भी हो, और मैं परिणाम की बात नहीं कर रहा हूं, मैं न्यायालय की बात कर रहा हूं कि हमें गर्व होना चाहिए कि विश्व भर में ऐसे न्यायालय उच्चतम कहीं कम मिलेंगे जो अर्जेंसी के आधार पर, मैं मेरिट्स की बात नहीं कर रहा हूं, अगर उनका अवलोकन अर्जेंसी का है कि अर्जेंसी है तो वो रात के भी किसी समय बैठ सकते हैं, क्योंकि न्याय कभी सोता नहीं है, न सोना चाहिए उसे। और साढ़े तीन घंटे उसके बाद उन्होंने अपनी अर्जेंसी के अवलोकन के आधार पे ये सुनवाई की। मैं थोड़ा ये ज़रा ऐड कर दूं कि शायद ये हमें हियरिंग नहीं मिलती अगर माननीय राज्यपाल जी साढ़े नौ बजे अपना वक्तव्य इशू नहीं करते और उनके वक्तव्य इशू करने के तीस सेकंड बाद माननीय Yedurappa जी साढ़े नौ बजे सुबह अपनी घोषणा नहीं करते शपथ ग्रहण की, तो साढ़े नौ रात और साढ़े नौ सुबह के बीच में सिर्फ दो से पाँच की हियरिंग ही मिल सकती है, रात की यानी सुबह की। हमारा मानना है संवैधानिक रूप से सही कानून के आधार पे, नैतिकता के आधु-, आधार पे, धर्म के आधार पे, एक, अ, समझदारी के आधार पे Yedurappa जी को कभी इस प्रकार से अपना दावा करना ही नहीं चाहिए था।